Hello everyone, so welcome to today's class, पिछले class में हमने configure किया था कुछ basic settings, जो हमारे vendor master create करने के लिए ज़रूरी होता है, उससे पहले ज़रूरी होता है, तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है, तो आई बटन में जाके यहां पर आई बटन में जाके आप चेक कर सकते हैं, लिंक वहां पर करने से पहले, तो आज हम सिखेंगे how to create a vendor master by purchasing department, तो purchasing department के side से, यानि कि हमारा जो MK01 transaction code से हम कैसे vendor master create कर सकते हैं, so let's start. तो या तो आप जो T code है हमारा, MK01 यहां से enter करके, MK01 यहां से enter करके आप जा सकते हैं, नहीं तो हम यहां से drop down से जा सकते हैं, logistics, logistics के बाद material management, material management के बाद यहां से आप जा सकते हैं purchasing, purchasing के बाद यहां से आप जा सकते हैं master data, master data के बाद आपको यहां पे मिलता है vendor, vendor पर फिर्स्स जो category है, वो है purchasing, दूसरा है central, तो यहां से prevention करते हैं, पर्चेजिंग से यहां पर create का option है, तो हम यहां से create कर देते हैं, तो यहां पर पहला जो field है, वो है vendor का number, यानि कि number range assignment जो हमने किया था, उसके हिसाब से, यहां पर आपका जो number है, वो या तो automatically ले लेगा, या फिर आप यहां पर enter कर सकते हैं, next जो है, वो है purchasing organization, तो यहां पर एक purchasing organization के साथ ही हम vendor create कर सकते हैं, ताकि वो purchasing organization इस vendor के साथ जो भी हमारा buying का रहेगा, वो सारा जो process है, वो इसी purchasing organization के साथ ही हो पाएगा, तो यहां पर हम ले लेते हैं हमारा जो purchasing organization हमने बनाया था P110, I hope सारा purchasing organization सारा जो organization structure है, आपको याद होगा, अगर आपको याद नहीं होगा, तो आप जाकि एक बार में, जो हमारा वीडियो है, organization structure create या तो उसको follow कर सकते हैं, या अगर आपको कुछ confusion हो रहा है, तो आप Excel seat में, एक Excel seat में ऐसे जो हमारा दिया गया है, तो यहां पर आप जो जो configure कर रहे हैं, यहां पर उसका details आप यहां पर enter कर सकते हैं, हम यह seat जो है, इसको हम दीरे दीर update करेंगे, और अगर जरूरत होगा, तो हम इसको अपने वीडियो में भी, हम इसको include कर देंगे, इसको description में, या तो कहीं पर इसका link मैं दे दूँगा, जहां से आप इसको download करके check कर सकते हैं, या तो फिर इसी format पर ही आप update कर सकते हैं, तो यहां पर account group जो हमने last time create किया था, वही account groups है, हम यहां पर जो account group अगर हम enter करेंगे, तो यह vendor का number वहां से select हो जायागा, और अगर आपका vendor का कोई template है, तो आप यहां से existing vendor और उसका purchasing organization दोनों अगर दे दोगे, तो आपका जो vendor है, जो नया वाला vendor है, वो उसी template से यहां पर create हो जाएगा, तो हम यहां पर suppose account group जो हमने लिय लिया था, वो हमने लिया था, Tata Motors, manufacturing vendor लिया था, तो यहां पर हम चेक कर लेते हैं, तो यहां पर हमारा vendor जो है, वो internal दिखा रहा है, जब यह save होगा, उस time में आपको number दिख जाएगा, जो हमारा number range हमने जो configure किया था last time, वो उसी के इसाब से आना चाहिए, तो यहां पर आपको दिख रहा होगा, हमने जैसे वहां पर field selection किया था, यहां पर title के बाद only name 1 के लिए जगा है, और name 2 जो है, वो name 2 आपको यहां पर display field में दिखाई दे रहा है, और यहां पर next जो field था, वो search term हमने search term only 1 रखा था, और search term 2 जो है, उसको हमने suppress कर दिया था, तो इसके वज़े से यहां पर आपको search term 2 जो है, वो दिखाई नहीं दे रहा है, I hope यह आपको समझ में आ गया होगा, अगर आपने पिछला वाला वीडियो दिखा होगा, तो अगर नहीं देखा होगा, to follow those points, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पिछला वीडियो देखन से आपको यहां पर points clear हो जाएगा, कि कौन से configuration से यह वाले fields जो है, यह hide हो रहे हैं, यहां पर यहां पर जो display mode में आ रहा है, तो यहां पर हम addresses का enter कर लेते हैं, suppose यहां पर company देते हैं, और यहां पर vendor को हम manufacture vendor रखे हैं, तो suppose हम यहां पर Tata Motors का एक manufacture vendor ले ले लेते हैं, suppose हम यह यहां पर मिंडा एंटर कर लेते हैं, हमारा company है, और यहां पर हमने जो search term रखा है, उस पर भी मिंडा रख लेते हैं, यहां पर हम street number, suppose street number 10 दे देते हैं, यह आप कुछ भी दे सकते हैं, यहां पर बस important है कि हमारा जो country है और जो region है, वो ही आना चाहिए, तो हम यहां पर बाकी सारा जो चीज है, वो कुछ भी हम दे सकते हैं, तो यहां पर आप address देने के बाद एक बार enter कर दीजिए, तो enter करने के बाद यहां पर दूसरा जो screen है, vendor का control screen यहां पर open होता है, तो यहां पर सबसे पहला जो field है, वो है customer, तो आपका vendor, अगर आपका customer ह तो यहां पर वो customer का number आपको यहां पर enter करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले आपको यह वाला जो vendor आप create कर रहे हैं, वो vendor को आपको as a customer create करना पड़ेगा, SD side में, उसके लिए जो T code है, वो है XD01, आप XD01 में जाके, वो customer पहले आप create कर सकते हो, और वहां पर जो आपको number मिलेगा, वहां पर customer का number रहेगा, वो number आपको यहां पर enter करना पड़ेगा, तो यहां पर vendor control में, सिर्फ हमारा इकी field, जो है customer, वो ही important है, बाकि जो है, वो tax information, अगर आपको यहां पर कुछ टालना है, tax type, या फिर, कोई भी, अगर कुछ भी information आपको यहां पर डालना है, तो आप यहां पर enter कर सकते हैं, हमारे लिए अभी यह field जो है, एतना ज्यादा important नहीं है, हम enter करते है, तो enter करने के बाद, यहां पर purchasing data का tap, जो है, purchasing data आ रहा है, त हम ने, suppose, इंडिया में purchasing के लिए, हम Indian rupees use करते हैं, जिसको बोलते हैं, आइए नर, तो हम यहां पर इंटर कर देते हैं, next, जो है, terms of payment, तो terms of payment क्या होता है, normally हमारे जो vendor है, हम उसको कैसे payment कर रहे हैं, cash से payment कर रहे हैं, check से payment कर रहे हैं, या bank transfer कर रहे हैं, या फिर, उसको details है, हम क्या करेंगे, उसको यहां पर, उसके लिए एक payment term बनाएंगे, तो वो payment term कैसे बना सकते हैं, चलिए देखते हैं, तो यहां पर हम जाते हैं, SPRO, उसके बाद हम जाते हैं, material management, उसके बाद हम जाते हैं, purchasing, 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 purchasing की बाद हम जाते हैं, vendor master, vendor master में फेला जो condition है, वो है, पहला जो tab है, या फिर फेला जो field है, वो है, define terms of payment, तो यहां पर हम click कर लेते हैं, तो यहां पर, suppose यहां पर already हमारा जो payment term कुछ दिखा रहा है, हम यहां पर new entries कर लेते हैं, new entries करके, यहां पर हम जो payment term है, वो हमारा Tata Motors 01 कर लेते हैं, TM01, यहां पर text जो है, उसको हम डाल लेते हैं, payment terms, तो यहां पर account type, कौन सा एक customer है, यह vendor है, आप यहां पर select कर सकते हो, next जो है, वो है payment method, तो यहां पर different types of payment method हैं, आप यहां से select कर सकते हैं, तो यहां पर suppose country है, country में हम India select कर लेते हैं, तो इंडिया में यहां पर C में check है, T में bank transfer हैं, तो हम यहां से suppose यह वाला select कर लेते हैं, तो हमारा bank transfer method select हो गया है, तो अगर हमको, यहां पर अगर यह जो vendor को हम payment करेंगे, अगर वो payment हमारा installment possible है, तो हम यहां से क्या करेंगे ? तो हम यहां से यह वाला जो इंडिकेटर है इसको select कर लेंगे, select करने के बाद यहां पर कितना percentage हम फर्स्त हम में कितना percentage कर सकते हैं, suppose हम 50% pay करेंगे 15 दिन के अंदर और बाकी जो 50% है वो pay करेंगे एक मैने या तीन मैने के बाद जो भी आपका condition रहे वो यहाँ पर आप mention तो यहाँ पर default for baseline date जो होता है यह date हमारा क्या होता है हम जो payment terms use करते हैं suppose हमारा payment terms जो है है वो कितने दिन के बाद suppose जैसे हम यहां पर percentage 50% का जो देंगे 15 दिन के बाद वो कौनसे date से calculate करेगा वो हम यहाँ से select कर सकते हैं suppose आपका document date रहेगा या posting date रहेगा या entry date रहेगा entry date यानि कि आपका जिस दिन आपका material आपके warehouse में आया या फिर आपके plant में आया वो दिन का होता है वो entry date होता है suppose आपने जिस दिन आपका जो document है मतलब GR आपने entry किया वो होता है posting date तो उस date से भी आप अपना base date अगर चाहें तो डाल सकते हैं next जो होता है document date यानि कि आप जिस दिन IR entry करते हो यानि कि invoice entry करते हो वो date भी हो सकता है आपका baseline date तो यहां से आप कुछ भी select कर सकते हो यहां पर no default set है आप अपने हिसाब से कुछ भी यहां पर set कर सकते हो तो हम यहां पर इसको save कर लेते हैं ہट तो हम यहांपे हमारा payment term था tm01 एक बार हम search कर लेते हैं क्या हमारा payment term बदक्राइप हो गया है के नहीं है तो यहां पर update हो गया है तो हम यहां से ले लेते हैं next जो है वो है incoterms तो यहां पर basically incoterms जो होता है वो किसके लिए होता है normally हमारा जो overseas vendor होता है अगर हमारा जो material है वो बाहर से आ रहा है तो उसका जो freight charges रहेगा freight यानि कि हमारा जो transportation charge रहेगा वो पॉन पे कर रहा है अगर वो जो हमारा material आ रहा है वो shipment जो आ रहा है अगर उसका insurance भी कराना है तो insurance कौन करवाएगा तो यह जो सारा चीज है यह हमारा जो international chamber of commerce है उन्होंने कुछ rules and regulation बनाया हुआ है तो हम उसको follow करके हम यहां पे incoterms जो है हम बना सकते हैं और यहां पे हम incoterms जो है वो mention कर सकते हैं तो यहां पे by default जो काफी सारे incoterms already होंगे जैसे कि यहां पे CFR है cost and freight तो यहां पे जो cost रहेगा यानि कि जो insurance का suppose यहां पे जो transportation का charge रहेगा और जो freight का charge रहेगा तो वो दोनों जो है वो पे करना पड़ेगा आपके vendor को तो यहां पे आप उसके हिसाब से कुछ भी डाल सकते हो suppose यहां पे freight free है मतलब आपको कोई भी payment नहीं देना पड़ेगा freight charges मतलब अगर आपका जो सामान है वो बाहर से अगर आ रहा है अगर वो flight से आता है या कोई भी medium से आता है और उसका जो insurance होगा उसके लिए भी आपको पैसा देने के लिए नहीं पड़ेगा और यहां पे और एक option है cost and insurance and freight तो यहां पे अगर आप इनको टर्म्स भी बना सकते हैं तो हम चली दिखते हैं कैसे हम इनको टर्म्स जो है वो बनाएंगे तो यहां पे हम back चले जाते हैं बैक जाने के बाद यहां पे आपको है check इनको टर्म्स तो यहां पर आपको वहां पर जितना सारा इनको टम्स दिखाई दे रहा था यह अल्रेडी है अगर आपको कोई नया वाला इनको टम्स बनाना है तो आप यहां पर निव एंट्रीज में जाके आप यहां से बना सकते हैं या तो फिर आप यहां से चाहे तो copy भी कर सकते हैं तो हम यहां पर suppose CFR दे देते हैं cost and freight और आप यहां से free वाला भी select कर सकते हों तो यहां पर हम select कर लेते हैं insured freight free हम यहां पर select कर लेते हैं तो यहां पर next जो है वो है minimum order value तो आप अपने vendor को minimum कितना value का order देना चाहते हैं वो आप यहां से maintain कर सकते हैं तो suppose हम यहां पर 10,000 दे देते हैं तो अगर आप 10,000 से below कोई भी order place करते हैं इस vendor के साथ जो vendor हम अभी create कर रहे हैं तो आपका जो system है वो या तो error दे सकता है या तो warning दे सकता है आपके system के उपर depend करता है आपने क्या उसको set करके रखा है warning पर set करके रखा है या जो error पर set करके रखा है तो यहां पर हम minimum order value set करके रखते हैं suppose हमने 10,000 का minimum value हमको देना है तो जब हम PO create करेंगे उस time में हम check करेंगे क्या हमको such में अगर हम below इसके price में करते हैं तो क्या हमको error या warning दे रहा है कि नहीं दे रहा है तो next जो field है वो है schema group vendor तो schema group vendor आपको क्या करता है यहां से यह factor जो है यह determine करेगा आपका जो schema या फिर आपका जो pricing procedure है वो PO में कैसे calculate करेगा वो इसके उपर depend करता है तो यहां पे standard procedure vendor है तो यहां पे standard जो भी हमारा standard रहेगा pricing procedure वो calculate करेगा यहां से कोई special चीज़ तो यहां पे next जो field है वो है pricing date control तो यहां पे आप mention कर सकते हैं आपका कौन से date से आपका vendor का जो stock है वो value रहेगा हमारे side में मतलब हम उसको उस date से जैसे हमने baseline date देखा था terms of payment में यह same वोई field है तो हम यहां पे check कर सकते हैं यहां पे already no control है तो हम यहां से अगर चाहें तो यहां पे define जो हमारा date से suppose यहां पे purchase order date है delivery date है current date है manual है manual मतलब यहां पे हम manually कोई भी date date इंटर कर सकते हैं या फिर जिया date तो यह सारे जो है हम कोई भी एक्सिलेट कर सकते हैं उस date से हमारा जो जो आइटम हमने purchase किया है vendor के पास से उस दिन से हमारा वो value जो है वो हमारा उसी दिन से calculate करेगा तो next जो है वो है sales person telephone और account with vendor तो यहां पे यह बस हमारे लिए हमारे information के लिए है तो अगर आप यहां पे कोई भी contact person का नाम या फिर उसका telephone number तो यहां पे अगर आप enter करना चाहें तो आप यहां पे इंटर कर सकते हैं next जो है control data यह वाला जो टाब है यह वाला जो हमारा group है यह important है तो इस पर पहला जो indicator आता है वह आता है GR based invoice verification तो अगर हम इसको select कर देते हैं तो हमारा vendor का invoice जो है वह verify हो जाएगा GR quantity के साथ तो हम अगर इसको select करते हैं तो vendor जो invoice हमको दिया है हम उसको किसके साथ verify करेंगे उसको verify करेंगे हमारा GR quantity के साथ तो अगर हम यह वाला indicator यहां पे select करते हैं तो यह purchasing screen पे मतलब हमारा जो PO का screen है PO के screen पे भी हमारा GR based invoice verification यह जो check box है वहां पर already check होके आएगा अगर हम चाहें तो वहां पर edit भी कर सकते हैं next जो field है या फिर next जो point है वह है automatic evaluated GR settlement delivery और automatic evaluated GR settlement returns तो यह दोनों को अगर हम select करते हैं यह हमारा ERS process के लिए यानि की evaluated received settlement के process में काम आएगा जिसमें हम क्या करेंगे हमको कोई invoice जो है वह vendor से नहीं आएगा उसके बदले में हमारा जो system है वह automatically invoice बनाएगा किसके हिसाब से आपका GR quantity के हिसाब से आपको आपका जो है invoice वह automatically हमारे system में generate हो जायेगा तो ERS normally हमको जरूरत होता है किसके लिए जैसे हमने business process में पढ़ा था हम जहांपे automatic settlement करते हैं जैसे हमारा pipeline process हो गया हम वहांपे automatic settlement करते हैं तो वहांपे हमको यह वाला चीज जो है automatic indicators जो है उसको हमको select करना पड़ेगा तो next जो check box है वह है acknowledgement required तो अगर हम इसको select करते हैं तो यहांपे क्या होगा यह हमारा P.O. पे भी acknowledgement required का जो check box है वहांपे भी select होके आएगा तो select होके आने से हमको क्या होगा तो normally हम जो भी document को send करेंगे suppose हम purchase order बना के एक भेशते हैं हमारे vendor के पास तो vendor एक हमको acknowledgement करके देगा के हां हमारे पास जो P.O. आपने भेजा था वह आके पहुंचा है तो यह indicator यह काम करता है तो अगर आप इसको select करके रखते हैं तो जब भी आप कोई भी document send करोगे vendor के पास vendor हमको acknowledgement देगा suppose के हमारे पास P.O. का जो P.O. का document है वह आके पहुंच गया है या फिर हम जो delivery के लिए schedule कर रहे है या फिर हमारा जो delivery है वह already dispatch हो गया है हमारा item जो है वह dispatch हो गया है तो वह सारा कुछ acknowledgement आप जो हिसाब से maintain करके रखेंगे उसके हिसाब से आपको जो है वह आपको वैसे ही acknowledgement आपके vendor देगा तो next जो तो next जो checkbox है वह है automatic purchase order के लिए तो यह भी requirement है basic requirement है purchase order create करने के लिए तो पहला जो था वह material master में था दूसरा जो है वह यहां पर purchase order पर है हम उसका details जो भी automatic purchase order बनाने के लिए requirement है वह हम automatic purchase order जब बनाएंगे उस time में हम पूरा details देखेंगे यहां पर आप बस यह जानके रखेंगे अगर हम यह वाला checkbox अगर टिक करके नहीं रखते हैं वेंडर master में तो हम automatic purchase order जो है वह बना नहीं सकते हैं तो यहां पर नेक्स्ट जो indicators है वह है subsequent settlement, subsequent settlement index, B volume company तो यहां पर यह वाले जो 3 indicators है यह हमको जरूरत है किसके लिए rebate agreement के लिए तो suppose हमारा जो vendor है वह हमको कुछ rebate देने वाला है suppose काफी सारे जगा पर आप जब purchase कर रहे होंगे तो वहां पर आपको काफी सारे rebates मिलते हैं तो जैसे कि कोई भी चीज purchase करने में एक और चीज आपको free मिलता है तो ऐसे या फिर आप 1000 रुपीज का कोई भी purchase करें तो आपको 5% या 10% का cashback या फिर आपको जो discount होता है वह मिलता है तो वह सेम यहां पर हमारा vendor अगर ऐसा कोई condition भी Signal यह है vendor को उपर के आपको वह rebate दे रहा है तो आप यहां से यह वाला जो indicator वह इंडिकेटर है यह तीन indicator आप सिलेकayo करके रख सकते हैं तो यह तीन इंडिकेटर अगर आप सिलेक करके रखेंगे तो ही आपका जो rebate agreement है वह आप प्रिणे कर सकते हैं आपके वेंड़र के साथ नेक्स जो इंडिकेटर है वह है रिटार्नज़ंट अब हम यहाँ पर अगर रिटार्नज़ंडरर को सिल्द करके रखते हैं तो बुर्ट है वह वह हैं लेकिन उसके लिए वह प्रोग घंक ह में उसके की भी सपह लिए हमको क्या करना पड़ेगा पहले ये vendor को as a customer create करना पड़ेगा तो अगर हम इसको as a customer create करते हैं तो ही हम उसको क्या कर सकते हैं sd shipping के method में हम जो item हमको मिला है या फिर हमने material procure किया है purchase किया है हम उसको return बेच सकते है vendor के पास with sd shipping method तो यहाँ पर next जो option है वह है service based invoice verification तो यह same है जैसा हमारा gr-based invoice verification होता है तो यहाँ पर अगर हम इसको check करते हैं तो अगर हमारा यह जो vendor है यह अगर हमको service provide करता है तो हमारा जो service entry seat जो होता है जहां पर हम service आरे entry करते हैं उसके साथ ही आपका जो invoice है वह verify हो जाएगा आपके service entry seat के साथ अगर आप यहां से इसको select करते हैं तो यहां पर next जो indicator है वो है ABC indicator ABC indicator normally हम इसलिए देते हैं कि अगर हमको vendor को कोई point देना है या फिर vendor का classification करना है कि यह vendor हमारे लिए कितना important है तो हम यहां से vendor को तो हम जो है vendor को यहां पर कोई भी marking या फिर कुछ भी यहां पर set करके रख सकते हैं suppose ABC हम कुछ भी set करके रख सकते हैं यह बस हमारे reporting के लिए जरूरत होता है हम जब भी reports निकालेंगे तो उस टाइम में जरूरत होता है कि कौन सा वाला vendor हमारे लिए कितना important है उसके लिए हम यहां पर कोई भी indicator set कर सकते हैं next जो है वो है mode of transport border तो mode of transport border क्या होता है normally vendor अगर हमारा overseas vendor है तो यह कौन से transport method के हिसाब से हमारा जो material है वो हमारे border तक पहुंच आएगा यह हम यहां पर set कर सकते हैं suppose हमारा जो vendor है वो हमको material है वो हमको पहुंचा रहा है by air या फिर by Sip से भेज रहा है या फिर हमारा कैसे cargo से भेज रहा है तो वह सारा जो च डिफाइन कर सकते हैं, तो mode of transport border हम create कैसे कर सकते हैं, चलिए देखते हैं, तो यहाँ पर हम जाते हैं, purchasing, purchasing के बाद हम जाते हैं, foreign trade and customs, तो यहाँ पर हम जाते हैं, transportation data, transportation data के बाद यहाँ पर आता है, define modes of transport, तो यहाँ पर जो है, हम अगर देखते हैं, इंडिया के लिए, इंडिया के लिए हमारा कौन सा mode of transport है, तो आपको अलड़ी यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, इंडिया के लिए number one है air, number two है ship, number three है road, तो यह तीन अलड़ी यहाँ पर shipping method जो है, description mode of transport जो है, वो define किया गया है अगर आपका कोई दूसरा method है, shipping कराने का या फिर transport कराने का, तो आप यहाँ पर entry कर सकते हैं, यहाँ पर new entries में जाए, new entries में जाके country में डाल देजिए, इंडिया, mode of transport border, suppose हम चार number में डाल देते हैं, यहाँ पर description में डालते हैं, suppose हम डाल देते हैं, यहाँ पर Uber Delivery, that's a joke, यहाँ पर आप अगर चाहें, तो आप यहाँ पर mode of transport border जो है, वो create कर सकते हैं, तो यहाँ पर suppose हम, जो mode of transport है, हम suppose इसको one दे देते हैं, हलाकि हमारा जो यह vendor है, हम इसको इंडिया के लिए ही बनाया है, तो हमारा यहाँ पर इतना जरूरत नहीं है, दूसरा जो है, वो है office of entry, office of entry यानि आपका जो material है, वो कौन से location में, जो border में आएगा, वो कौन से location में आएगा, suppose हमारा यहाँ पर काफी सारे जो international airports है, suppose हमारा दिली में है, हाइदराबाद में है, हमारा कुलकता में है, बैंगलोर में है, चेन्नाई में है, हमारा जो shipping, मतलब ship का जो shipyard होता है, shipyard हमारा जिसा हाइदराबाद में होता है, चेन्नाई में होता है, कोलकता में होता तो आपका जो border है या फिर आपका जो office है वो कहां पर located है custom का जो office है वो कहां पर located है वो यहां पर आपको entry करना रहेगा तो आपका suppose customs entry जो है वो हम यहां पर two लिये हैं मतलब यहां पर ship है तो हमारा जो port है वो port कहां पर located है वो आपको यहां पर enter करना पड़ेगा तो यहां पे next जो field है वो है revaluation allowed तो हम क्या कर सकते हैं कि हमारा जो vendor का stock है हम उसको revaluate कर सकते हैं suppose हमारा market condition के हिसाब से या फिर vendor का जो material है उसका condition के हिसाब से suppose हमारा जो material है वो हमको थोड़ा सा पुराना stock मिला है या फिर हमारा जो items है वो शायद थोड़े से तूट गये हैं तो हम यहां पे क्या कर सकते हैं थोड़े damage हो गये हैं तो क्या कर सकते हैं उसके लिए हम यहां पे revaluation कर सकते हैं मतलब value जो है उसको change कर सकते हैं या तो बढ़ा सकते हैं या तो कम कर सकते हैं तो यहां पर अगर हम यह वाला indicator select करके रखेंगे तो हम revaluate कर सकते हैं वरना हमको revaluate नहीं कर सकते हैं जो भी stock है stock का price जो है वो same रहेगा तो next जो field है वो है grand discount in kind तो यहाँ पर अगर हम इसको select करते हैं तो vendor जो है हमको free goods बेज सकता है हमको अगर वो कुछ discount देना चाहे या फिर अगर extra कोई सामान अगर भेजना चाहे तो हमको यहाँ पर बेज सकता है हम उसको entry कर सकते हैं या फिर आपके PO के लिए यहाँ पर आपका shipping point जो है उसको determine करता है तो हमारा यहाँ पर next जो है वो है plan delivery time तो plan delivery time मतलब आपका जो vendor आपको कितने दिन में आपको जो item है आपका जो material है वो आपको पहुंचा के देगा उसके लिए हमारा यह plan delivery time होता है तो आपको कितने दिन में दे सकता है वो हम यहाँ पर enter करके रखेंगे तो यहाँ पर next field है confirmation control यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारे confirmation control जो है वो दिया गया है तो यहाँ पर 0001 जो है वो confirmation है और यहाँ पर काफी सारे जो चीज है वो already maintained है यहां पर जिसा order acknowledgement हो गया या फिर delivered हो गया confirmation हो गया तो आप यहां से कुछ भी select कर सकते हैं यह select करने के बाद क्या होगा जब आप pure send करेंगे अपने vendor के पास तो वो vendor क्या करेगा आपको order acknowledgement भेज़ेगा या फिर आपको shipping notification भेज़ेगा वो जो सारा कुछ भेज़ेगा कौन सा जो मतलब एक confirmation भेज़ेगा आपको वो सारा आप यहां से define कर सकते हैं तो यह हमारे कुछ important fields थे जो हमको एक vendor master बनाने के लिए हमको जानना जरूरी होता है हमको जानना चाहिए तो purchasing side के लिए इतना जो data है वो most important थे मतलब कुछ important data थे अगर आपको कोई दूसरा field के बारे मे जानना है तो आप जरूर comment section में बताईए I will try to explain you उसका क्या importance है अगर आपको कोई ऐसा doubt है तो आप पूछ सकते हैं तो चलिए हम इसको save कर लेते हैं तो हमारा vendor जो है यहां पर create तो यह था आज का class आज के class में हमने create कर दिया है जो हमारा vendor master था purchasing department कि लिए हमने create कर दिया है तो हम मिलते हैं अग्ली class में अग्ली class में हम इसी vendor को extend करेंगे to accounting department तो अगर आपको आज के class में कोई भी डाउट है तो आप जरूर comment section में पूछ सकते हैं या फिर अगर आपने ग्रूप जॉइन किया है तो ग्रूप में भी डारेटली पूछ सकते हैं तो मिलते हैं अगली क्लास में तब तक के लिए बाई बाई जैहिंद टेक केर एंड पढ़ते रहें और सीखते रहें